वो कह रहे हैं उनकी दो मूल बातें, वो कह रहे हैं कि आप लोग सैचुरेशन पर यानी अधिकतम पर हैं इन तमाम राज्यों में, जो 355 सीटों की बात हो रही है जिनसे ये भारत न्याय यात्रा राहुल गांधी का गुजर रहा है, आपके लिए उसको रिटेन करना, वापस वहीं वहां पर जीत हासिल करना बड़ी चुनौती होगी।
जी। जी जी
और वो कह रहे हैं कि लोकसभा विधानसभा में लोग अलग अलग वोट करते हैं, जो आप लोग गदगद हो रहे हैं कि राज्यसभा, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जीत गए, तो पिछली बार तो पलट गया था मामला, आप लोग हारे थे और लोकसभा में जबरदस्त सीटें आई।
जी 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 जी
दोनों पर आपका जवाब।
देखिए देखिए अंजना जी, आदरणीय प्रदीप गुप्ता जी ने, आदरणीय संजय कुमार जी ने, आदरणीय आशुतोष जी ने यही कुल मिलाकर कहा कि एक तरफ जो है अस्तित्व का संकट है, दूसरी तरफ विस्तार की चुनौती है। तो विस्तार की चुनौती, जैसे हमारे भारतीय जनता पार्टी के बारे में जब हम 86 सीटों पर 89 में पहुंचे तब भी लोग कहते थे आपका तो सैचुरेशन हो गया है। एक सौ चौसठ पहुंचे तब भी कहा सैचुरेशन हो गया, एक सौ बयासी पहुंचे कहा फिर सैचुरेशन हो गया, दो सौ बयासी पहुंचे कहा फिर सैचुरेशन हो गया, आज तीन सौ तीस पे तीन पे सैचुरेशन कहा जा रहा है। हम कालांतर में जब साढ़े तीन सौ जाएंगे तब सैचुरेशन कहा जाएगा। तो भारतीय जनता पार्टी ने तो उन्नीस सौ चौरासी से लेकर सतत अपना विस्तार किया है। सिर्फ हम दो हज़ार चार के चुनाव में थोड़ा पीछे हटे तो दो हज़ार नौ के चुनाव में हम लगभग उसी स्थिति में थे। लगातार भारतीय जनता पार्टी ने चाहे जो चुनाव हो अपना विस्तार किया है। अब जो बात इन्होंने कही कि भाई चुनाव में विधानसभा के, हाँ सचमुच विधानसभा चुनाव में और लोकसभा चुनाव में अलग पैटर्न होते हैं। से दिल्ली में जो है हम विधानसभा चुनाव हार जाते हैं, लेकिन लोकसभा चुनाव हमको अट्ठावन परसेंट वोट मिलता है, सात की सात सीटें हम जीतते हैं।
हाँ।
और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के सारे वोट अगर हम मिला भी दें तब भी बाईस और उन्नीस मिला कर, बाईस और उन्नीस मिला के इकतालीस परसेंट ही होता है और हमको अट्ठावन परसेंट वोट मिलता है। इसी तरह से राजस्थान में हम जब दो हज़ार तेरह में जीतते हैं तब भी हम दो हज़ार चौदह जीतते हैं, हम दो हज़ार तेरह मध्य प्रदेश में जीतते हैं फिर भी दो हज़ार चौदह जीतते हैं, हम दो हज़ार तेरह छत्तीसगढ़ जीतते हैं फिर दो हज़ार चौदह जीतते हैं। लेकिन जब हम दो हज़ार अठारह हारते हैं, राजस्थान हम दो हज़ार अठारह हारते हैं लेकिन दो हज़ार उन्नीस लोकसभा जीतते हैं, दो हज़ार अठारह हम लोग विधानसभा जो है मध्य प्रदेश हारते हैं लेकिन दो हज़ार उन्नीस लोकसभा जीतते हैं। हम छत्तीसगढ़ में दो हज़ार अठारह विधानसभा बुरी तरह हारते हैं, सिर्फ पंद्रह विधायक हमारे आते हैं लेकिन ग्यारह में से नौ सांसद हमारे जीत कर आते हैं। तो लोकसभा चुनाव में लगातार भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जिस तरह से, इसी तरह कर्नाटक का चुनाव है, कर्नाटक में हम जो है चुनाव हारते हैं लेकिन जो है जब लोकसभा होता है तो हम जीतते हैं, प्रचंड जीत हमको मिलती है।
हम्म हम्म
और जब जबकि इनका जनता दल सेकुलर और कांग्रेस का गठबंधन होता है, तो ये बात सही कह रहे हैं, ये चारों सही कह रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में यही बात है कि भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव की तुलना में लोकसभा चुनाव में हमारा मत प्रतिशत बढ़ता है और हम सतत विस्तार करते हैं।
हाँ
इस बार भी हमारे सामने विस्तार की चुनौती है और हम विस्तार करेंगे।
हाँ
पिछली बार हमको दो सौ पच्चीस सीटों पर पचास फीसदी से अधिक मत मिले थे।
ठीक है, ठीक है।
हम इस बार टारगेट करेंगे कि अकेले भारतीय जनता पार्टी तीन सौ से अधिक सीटों पर जो है पचास फीसदी से अधिक वोट ले।
हम्म संजय जी को दिखाई एक बार। संजय जी, अब मेरे दो प्रश्न हैं आपसे। एक तो आपने सुना ही लोकसभा विधानसभा, ये तो हम लोग जानते हैं कि अब वोटिंग पैटर्न अलग है, क्या नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता बीजेपी के लिए, एनडीए के लिए एक बहुत बड़ा फैक्टर है जब वो हैट्रिक की तैयारी के लिए जा रहे हैं? दूसरा प्रश्न मेरा कि स्टेट वाइज अगर हम देखें, यूपी को ही देख लीजिए जहां से राजपूत जी हैं, यूपी को ही देख लीजिए, यहां पर समाजवादी पार्टी बीएसपी के साथ भी आ गई बीजेपी को रोकने के लिए, कांग्रेस के साथ भी एक बार हो गया, मतलब हाथ और साइकिल सब मिले, लेकिन फिर भी वो, वो केमिस्ट्री नहीं बन पाई। हालांकि बिहार में यहीं पर आप देखिए तो दोनों तरह के उदाहरण हैं, लेकिन यूपी को एक एग्जाम्पल लेकर अगर हम देखें तो ये स्टेट वाइज जब यही जुड़ने की कोशिश होती है तो वो तो बहुत कारगर नहीं हो पाया।
अंजना जी, दोनों चीजें, दोनों चीजों में विधानसभा और लोकसभा के चुनाव को अलग अलग रख के देखने की जरूरत है। आपने आपका पहला प्रश्न, यस, अगर हम नरेंद्र मोदी की बात करें तो नरेंद्र मोदी बीजेपी के लिए एक वोट पुलर हैं। इन दिनों विधानसभा के चुनाव में भी हमने इस आकलन, ये आकलन करने की कोशिश की और देखा कि बीजेपी के कितने प्रतिशत वोटर हैं इन विधानसभा चुनाव में, जहां तीनों राज्यों में बीजेपी की जीत हुई, कितने प्रतिशत ऐसे बीजेपी के वोटर थे जिन्होंने बीजेपी को सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी के नाम पर वोट दिया। तकरीबन 20 परसेंट बीजेपी के वोटर ऐसे निकले। 2019 के लोकसभा चुनाव में जब हमने ये विश्लेषण किया था, लगभग 33 प्रतिशत वोटर ऐसे थे बीजेपी के जिन्होंने बीजेपी को सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी के नाम पे वोट दिया। अंतर साफ दिखाई पड़ता है। प्रधानमंत्री मोदी की पॉपुलैरिटी या उनके वोट पुल करने की जो कैपेसिटी है अपनी पार्टी के लिए, वो लोकसभा में ज्यादा है, विधानसभा में कम है। अब अब जो दूसरी बात, अब आप देखिए, दो आपने उदाहरण दिए कि एक बार तो ये कारगर रहा बिहार में, जब जदयू और आरजेडी का गठबंधन हुआ 2015 में उन्होंने बीजेपी को परास्त कर दिया। लेकिन जब यूपी में तीनों पार्टियां सब एक साथ आती हैं तो ऐसा नहीं होता। लेकिन दोनों अलग अलग चुनाव थे, वो विधानसभा का चुनाव था और ये लोकसभा का चुनाव है। जब विधानसभा का चुनाव था तो वोट ट्रांसफर होता है, लोगों को लगता है ये राज्य की सरकार चुनने के लिए वोट है, और उन्होंने उस हिसाब से अपना मन बनाया कि हमें राज्य की सरकार चुननी है और राज्य की सरकार चलाने के लिए कौन सी पार्टी बेहतर है, कौन सा गठबंधन बेहतर है। तो पार्टियों का जब गठजोड़ हुआ तो अरिथमेटिक काम आया। लेकिन जब लोकसभा का चुनाव हो रहा है 2019 का, गठबंधन के बावजूद अरिथमेटिक तो बनी, लेकिन मुझे लगता है वोटरों के मन में यह बात थी कि असल में हम राज्य की सरकार चुनने के लिए वोट नहीं दे रहे, ये सर, ये तो हम देश की सरकार चुनने के लिए वोट दे रहे हैं। इसी के लिए अरिथमेटिक तो अरिथमेटिक बना, लेकिन केमिस्ट्री काम नहीं आया, क्योंकि लोगों के मन में था ये चुनाव अलग है, ये राज्य का चुनाव नहीं है।
बिल्कुल। इसी रसायन शास्त्र पर मेरा अगला प्रश्न है प्रदीप जी से, उसके बाद आशुतोष जी आपके पास आ रही हूं। अगर वाकई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक क्राउड पुलर है तो मैं एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पर, यह सेंसिटिव सिर्फ सुरेंद्र जी के लिए होगा, लेकिन ये सेंसिटिव टॉपिक है फेस।
जैसे आप पूछिए कि क्या INDIA गठबंधन की तरफ से कोई चेहरा होगा, तो ये लोग गुस्सा जाते हैं कि आप लोगों को क्या मतलब है इससे, हम लोग जीतेंगे उसके बाद तय करेंगे। लेकिन क्राउड पुलर नेता भी एक एसेट होता है। अगर 20% या 33% 19 में नरेंद्र मोदी के नाम पर वोट आया, तो क्या ये मुमकिन नहीं है कि इधर से एक चेहरा हो तो वो भी अपने दम पर कुछ वोटों को लाए? क्या ये एक बाजी है जिसमें INDIA गठबंधन पीछे छूट रही है? और दूसरा प्रश्न मेरा आपसे ये है कि कुल मिलाकर अगर हम आज की परिस्थितियों को देखें, शशि थरूर कहते हैं कि 2014 बीजेपी ने जीता जब नरेंद्र मोदी गुजरात मॉडल के नाम पर आए, 2019 उन्होंने पुलवामा पर जीता और अब राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के साथ वो हिंदू हृदय सम्राट बनकर 2024 का चुनाव जीतना चाहते हैं। दोनों पर आपका नजरिया।
नहीं, पहले आपने पूछा कि क्या प्रधानमंत्री उम्मीदवार डिक्लेयर करने से उसमें फायदा होता है किसी भी पार्टी को, विपक्ष की अभी आपने बात पूछी, तो मेरा बिल्कुल ऐसा मानना है, जो हमने लगातार स्टडी की है, आज के जमाने में जनता जो है अकाउंटेबिलिटी चाहती है। वो कहती है कि आप मुझसे वोट मांगने आए हैं तो आप मुझे क्या देंगे, और वो तमाम तरह के वादे करते हैं और वो उनकी विश्वसनीयता के आधार पे, वादे तो तमाम तरह के सभी पार्टियां करेंगी, सभी नेता करेंगे, लेकिन उनकी विश्वसनीयता के आधार पे वो जिसको उपयुक्त पाते हैं उसको वोट करते हैं। वो एक बात हो गई। तो जो पार्टी है एक विशाल समूह हो गया, उसमें सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी ना के बराबर होती है। लेकिन जब एक उम्मीदवार आके कोई प्रॉमिस करता है और बात करता है जिसको कि आप रिस्पॉन्सिबल मान सकते हैं, तो मेरा ऐसा मानना है कि जब भी आप उम्मीदवार सामने रखते हैं तो उसमें कम से कम, कम से कम तीन से पांच परसेंट, एक्चुअल पांच परसेंटेज पॉइंट्स का इजाफा उस पार्टी के फेवर में जरूर होता है। ये मेरी स्टडी लगातार कहती है और उसके तमाम तरह के एग्जाम्पल है, अभी मैं उसमें नहीं जाना चाहता।
हम्म
चाहे नवीन पटनायक जी को ले लीजिए, चाहे इवन नीतीश कुमार को लीजिए। नीतीश कुमार जी आलम यह है बिहार के अंदर में विधानसभा चुनाव में आप वोट किसी को भी दीजिए, चाहे आरजेडी को दीजिए, चाहे जनता को दीजिए, चाहे BJP Congress को, चाहे
हम्म सीएम लेकिन नीतीश कुमार बनेंगे।
नीतीश कुमार। क्यों? पर्सनालिटी कल्ट है वो, पर्स उसके
कभी अपने दम पर वो बहुमत नहीं ला पाए, लेकिन कभी प्रेम शुक्ला जी की पार्टी मेहरबान हो जाती है, कभी तेजस्वी जी की, लालू जी की पार्टी मेहरबान हो जाती है, सीएम वही बन जाते हैं।
बस तो सीटों का बंटवारा पहले ही कर देते हैं तो बहुमत कहां से आएगा? जब आप पहले ही कम सीटों पे लड़ रहे हैं तो बहुमत की सीटें आएंगी कहां से?
आशुतोष जी, इस पर आपका नजरिया, इस पर आपका नजरिया,
नहीं, मैं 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 थोड़ा थोड़ा अलग तरीके से इस पूरे पूरे समस्या को, इस, इस सॉरी इस मुद्दे को देखने की कोशिश करता हूं।
फेस पर, फेस पर।
मेरा स्पष्ट तौर पर मानना है कि दो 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 हाइपोथेसिस है मेरी। पहली बात यह कि संगठन प्लस नरेंद्र मोदी वो 50 परसेंट वोट वोट शेयर है।
और दूसरी बात है कि नरेंद्र मोदी कुछ इलाकों में जहां बीजेपी का संगठन कमजोर है वहां नरेंद्र मोदी बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पाते हैं। अब जैसे नौ राज्य हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, गुजरात, यूपी और दिल्ली, जहां 2009 के चुनाव, 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को 50 प्रतिशत से ज्यादा वोट मिलता है। गुजरात में तो उनको बासठ प्रतिशत वोट मिलता है और आप उत्तर प्रदेश के अंदर 50 परसेंट वोट मिलता है। लेकिन जब आप केरल जाते हैं, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्रा, पंजाब और उड़ीसा, टोटल 135 सीटें हैं, यहां भारतीय जनता पार्टी को 14 सीटें पिछली बार मिली थी। ये वो इलाके हैं जहां भारतीय जनता पार्टी का संगठन बहुत कमजोर है, संघ का संगठन बहुत कमजोर है और यहां नरेंद्र मोदी पुल नहीं कर पाते, अपने बल पे चुनाव नहीं जिता पाते। तो एक चीज बहुत स्पष्ट है, वो ये कि नरेंद्र मोदी की जो लोकप्रियता है वो अभी भी अखिल भारतीय स्तर पर अगर आप उसको नापेंगे तो काफी हद तक लोकलाइज्ड है। दूसरी बात, दो राज्य हैं, दो राज्य हैं, महाराष्ट्र और बिहार।
ठीक है,
इन दोनों राज्यों के अंदर पिछली बार भारतीय जनता पार्टी को 48 में से 23 और 40 में से 22 सीटें मिली थी, लेकिन तब वो एक सशक्त गठबंधन के साथ थे, शिवसेना जनता दल यूनाइटेड के साथ थे।
हाँ,
आज की तारीख में दोनों गठबंधन दोनों जगह खड्डमड्ड है, यानी एक वल्नरेबल की स्थिति है और वहां पे आज की तारीख में कोई भी सेफोलॉजी से कहने की स्थिति में नहीं होगा, कम से कम अप्रैल महीने के पहले तक, कि दरअसल बिहार और महाराष्ट्र में होगा क्या।
हम्म, ठीक है, हाँ, हाँ,
तो क्या बिहार और महाराष्ट्र के अंदर जहां जहां हाँ, अब अब मैं क्या मैं इसलिए अंजना जी एक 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 सेकंड, एक सेकंड।
क्या होगा? बहुत दिलचस्प, ठीक है, बहुत दिलचस्प व्यू है ये आपका। इस पर मैं प्रेम शुक्ला जी से रिएक्शन लूंगी, लेकिन हाँ जल्दी जल्दी से, जल्दी से टाइम, हाँ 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 हाँ
अब मेरा अपना मानना यह है कि 135 में से पिछली बार 14 सीटें बीजेपी जीती थी। अगर इसमें महाराष्ट्र बिहार की 88 सीटें जोड़ ले तो 223 सीटें वो है जहां आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी वल्नरेबल है।
हाँ, हम्म,
मैं फिर कह रहा हूं वल्नरेबल है, क्योंकि जो 48 महाराष्ट्र की सीटें हैं और 40 बिहार की सीटें हैं वो गठबंधन के सहयोगियों के साथ पे बीजेपी को जीत मिली थी।
ठीक है,
क्या बिना गठबंधन के सहयोग से उतना रिटेन कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, ये एक सवाल है।
हम्म, ठीक है, ठीक है, इंटरेस्टिंग है। इस पर आपका टेक जल्दी से प्रदीप जी, आपने हाथ खड़ा किया था, सिर्फ दो लाइन में मैं प्रेम शुक्ला जी से जवाब लूंगी। हाँ
किसी भी केस यानी कि ब्रांड इक्विटी, ब्रांड इक्विटी होना एक चीज है, लेकिन जब तक आपके रिटेल आउटलेट्स नहीं होंगे जब तक आपका सामान बिकेगा नहीं। तो बिल्कुल सही बात है आशुतोष जी की कि इन राज्यों में बीजेपी का संगठन यानी कि रिटेल आउटलेट है ही नहीं जो जनता को वोटिंग मशीन तक लेके जाए और वोट करवाए। बिल्कुल सही है।
ठीक है, ठीक है, ये अच्छा है आजकल। संजय जी, संजय जी जल्दी से सेफोलॉजिस्ट कम सीएफओ की तरफ भी बात कर लेते हैं वो।
नहीं, मैं, मैं, हाँ, मैं, मैं दूसरी भाषा में कहूं कि कैप्टन कितना भी दमदार हो, लेकिन अगर अच्छी टीम नहीं होगी तो वो मैच नहीं जिता सकता।
हम्म, ठीक है, ठीक है, सिर्फ दो दो लाइन का कमेंट पहले सुरेंद्र राजपूत जी को, क्योंकि वो विपक्ष में, उसके बाद शुक्ला जी आपके पास आऊंगी। सुरेंद्र राजपूत जी, इस मास्टर क्लास से सेफोलॉजिस्ट के आपके लिए सबसे बड़ा टेक अवे क्या है, या फिर ये सारे के सारे सेफोलॉजिस्ट, मीडिया सब गड़बड़ है, आप लोग प्रचंड जनादेश के साथ जीत रहे हैं और आप लोगों की लोकप्रियता अपरंपार है, या फिर वाकई कुछ ऐसे टेक अवेज हैं इस डिस्कशन से जो आप भी लेकर जा रहे हैं? सुरेंद्र जी।
निश्चित निश्चित तौर पर हम किसी को भी खराब नहीं कहने वाले, हर आदमी का अपना तरीका है काम करने का। अच्छी बात है, सेफोलॉजिस्ट साहब ने बड़ी बढ़िया बात कह दी। इन्होंने कहा कि मार्केटिंग लाइन में समझा दिया कि साहब ब्रांड इक्विटी, रिटेल आउटलेट, ये सारी चीजें, और आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी निश्चित तौर पर इसी तरीके से काम कर रही है, जबकि राजनीति दिल का काम है, दिमाग का काम कम है। आज जो क्या नाम है, जो मार्केटिंग कर रही है ना भारतीय जनता पार्टी पिछले 10 सालों से, अंजना जी, इसी का ये आउटकम है।
ठीक।
जिस दिन राजनीति इस पर हावी होगी, जिस दिन मुद्दे इस पर हावी होंगे, जिस समय इनकी ब्रांडिंग इनकी कमजोर होगी और मुद्दों की ब्रांडिंग ज्यादा अच्छी होगी, इस बार 2024 में हमें पूरी उम्मीद है कि मोदी वर्सेस मुद्दे आएंगे।
ठीक। शुक्ला जी। हाँ हाँ।
और ये जो भारतीय जनता पार्टी और उनके साथी लोग कह रहे हैं ना, वो तो ये लोग तो बिल्ली के भाग से छींका टूटने का वो कर रहे हैं कि साहब इंडिया ब्लॉक में सीट ना बटे, इंडिया ब्लॉक में आपस में मतभेद हो जाए, फलानी चीज हो जाए, इसलिए ये लोग जीत जाएं, ऐसा नहीं होगा।
हाँ। हाँ।
इंडिया गठबंधन एक रहेगा, नेक रहेगा, अपने मतभेदों के बावजूद भी सफलतापूर्वक सीट शेयरिंग करेगा और चुनाव लड़ेगा।
ठीक है ठीक है। टाइम टाइम की कमी है सुरेंद्र जी, लेकिन पिछली बार जब चेक किया था हम लोगों ने तो अशोक चव्हाण कांग्रेस पार्टी से ही पूर्व मुख्यमंत्री थे महाराष्ट्र के, जिन्होंने कहा कि तेईस सीटें कहां से मांग रही है शिवसेना, और संजय निरुपम आप ही की पार्टी में है जिन्होंने कहा तेईस उम्मीदवार लाएंगे कहां से। तो ये सब हवा हवाई नहीं होती, आप लोगों को भी जयराम रमेश ही कहते हैं कि बॉल टू बॉल कमेंट्री करके सीट शेयरिंग नहीं होगी, ये तो सबको समझना पड़ेगा।
अंजना जी, ये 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 बातें।
लेकिन प्रेम शुक्ला जी, जो पॉइंट आशुतोष जी बना रहे हैं वो भी बहुत वैलिड है। वो कह रहे हैं कि आप शिवसेना के साथ आपने महाराष्ट्र में ये सीटें जीती थी, जेडीयू के साथ बिहार में सीटें थी, तो आप यहां पर वल्नरेबल दिख रहे हैं, यानी आपके लिए सीटों को वापस उतनी सीटों को जीतना मुश्किल हो सकता है क्योंकि अब तो आपका गठबंधन टूट चुका है उनसे।
जी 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 नहीं, उससे अधिक सीटें जीतेंगे, उससे अधिक सीटें जीतेंगे, क्योंकि वो जो है जानबूझकर जो है असली बात को नजरअंदाज करें। शिवसेना आज भी हमारे साथ है, उल्टा अजीत पवार भी हमारे साथ आ गए, तो एनसीपी भी हमारे साथ है। तो महाराष्ट्र में हम इकतालीस से अधिक सीटें जीतेंगे, अड़तालीस भी जीतते तो आश्चर्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि बारामती के ग्राम पंचायत के चुनाव इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि शरद पवार बारामती से भी निपट गए हैं।
और बिहार और बिहार
ये ग्राम पंचायत चुनाव के रिजल्ट हैं ये, आप देख लीजिए।
अब बिहार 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 में कौन, पता ही नहीं कि कौन किसके साथ।
और बिहार में भी इसी तरह नीतीश कुमार जी इस बार जो है मुख्यमंत्री भी, वही बिहार पे ही आ रहा हूं मैं, बिहार में ही बता रहा हूं मैं, नीतीश कुमार जी इस बार मुख्यमंत्री भी मोदी जी की पोस्टर लगा के जनता दल यूनाइटेड के पोस्टर्स में मोदी जी की तस्वीरें बड़ी थी, जनता दल यूनाइटेड छोटी थी, और सिर्फ तिरालीस रह गए जो कभी 110 सीटें जीतते थे, तिरालीस पे आ गए।
हाँ।
और हमारे साथ अब चिराग पासवान भी जो पिछली बार नहीं थे विधानसभा हमारे साथ आ गए हैं।